हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लाइफ मैनेजमेंट स्किल इंप्रूवमेंट के विषय में बात करेंगे, क्योंकि जीवन में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण मानसिक और भावनात्मक प्रबंधन है, यानी मेंटल एंड इमोशनल मैनेजमेंट। क्योंकि जब तक कोई मानसिक और भावनात्मक रूप से मजबूत नहीं होता, तब तक वो जीवन में चौमुखी विकास नहीं कर पाता है, अपने व्यक्तित्व को सही परिचय नहीं दे पाता है। आज विश्व की आबादी 7.8 बिलियन है, यानी 780 करोड़ है। तीन साल का बच्चा या 70 साल का वृद्ध सभी आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को जानता है। इसका कारण अद्भुत मानसिक और भावनात्मक मजबूती जो मोदी जी को आज विश्व में महान बनाया है। जबरदस्त मानसिक ताकत जो विश्व के महान नेता बनाया। मोदी जी एक ऐसा शख्स हैं जिनका पौष्टिक आहार गाली, कोसना, घृणा, नफरत, बुराई, अपशब्द, ईर्ष्या, जलन, अभद्र मजाक, टीपा टीका टिप्पणी है। ये सारे मोदी जी का पौष्टिक आहार है। इसके अलावा लोगों ने और भी स्वादिष्ट भोजन उनको दिया है, जैसे कि चाय वाला चौकीदार चोर है, टुकड़े टुकड़े कर दिया जाएगा, गंदी नाली का कीड़ा, गंगू तेली, पागल कुत्ता, भस्मासुर रावण कहा गया, बंदर भी कहा, लोग बिच्छू भी कहा, सांप भी कहा। संसार के जितने गाली थे वो मोदी साहब को दिया गया है। पर मोदी साहब तो मोदी जी हैं। यहां तक कि देश तो देश, विदेश के भी असामाजिक तत्वों ने जमकर मोदी जी का विरोध किया, निंदा किया और आलोचना किया। पर मोदी जी रत्ती भर अपने मानसिक और भावनात्मकता को कमजोर नहीं किया, जिसके कारण आज मोदी साहब निंदा और स्तुति से परे हैं। आज वही संसार आज मोदी जी का प्रशंसा करता है। कहते हैं जितना जिसका निंदा होता है उतना ही उसका स्तुति होता है। मोदी जी ने कबीरदास की दोहे को भी सच कर दिया। मोदी जी ने कबीरदास की, कबीरदास जी की दोहे को भी सच साबित कर दिया। निंदक नियरे राखिए, आंगन कुटी छवाए, बिन पानी साबुन बिना निर्मल करे सुभाए। इसी महानता गुण के कारण देश का तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे। मोदी जी देश का प्रधानमंत्री हैं, देश का प्रधान है, चाहे तो कुछ भी कर सकते हैं, पर मोदी जी निस्वार्थ भाव से देश की सेवा कर रहे हैं और देश की आगे बढ़ाते जा रहे हैं। हम सभी के लिए मोदी जी प्रेरणा का स्रोत हैं, एक महान उदाहरण है। हमें हमेशा मानसिक और भावनात्मक रूप से मजबूत होना चाहिए। इस लाइफ मैनेजमेंट वीडियो में हमने यही सीखा कि निंदा का, आलोचना का प्रवाह नहीं करना चाहिए, बस हमें आगे बढ़ना चाहिए। निंदा को आहार बनाना चाहिए। लोगों की प्रशंसा से पिघलना नहीं चाहिए और आलोचना से उबलना नहीं चाहिए। सिर्फ अपने ग्रोथ के लिए मिशन और विजन क्लियर रखना चाहिए। ये हमें मोदी जी से लाइफ मैनेजमेंट सीखा। आप सभी का धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।